स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी प्रोनाउन की फिफ्थ वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके अंदर हम रिलेटिव प्रोनाउन को हम पढ़ने वाले हैं। और अब तक कितने हमने प्रोनाउन कर लिए हैं, एक बार थोड़ा सा उसका ओवरव्यू ले लेते हैं, यानी अब तक कितना सिलेबस हो चुका है, थोड़ी बहुत उसकी जानकारी हमें मिल जाए तो काफ़ी बेटर रहता है कि कितना रह गया है, कितना करना है, तो एक ओवरव्यू उसके ऊपर बना रहे ना तो सब चीज़ें अच्छे से समझ आ जाती हैं। तो देखिए इंट्रोडक्शन, जैसे कि मैं आप लोगों को हर वीडियो के अंदर, जब भी हमने प्रोनाउन स्टार्ट किया तो हर वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को इंट्रोडक्शन दिया है। प्रोनाउन बोले तो सर्वनाम, सर्वनाम किसको कहते हैं? जो संज्ञा के स्थान पर आए। ये हिंदी होती है, इंग्लिश में a word used in place of a noun, जो Noun की जगह पर आए उसको प्रोनाउन कहते हैं। बिल्कुल सिंपल है। और Noun की थोड़ी बहुत फंक्शनिंग मैंने आप लोगों को सिखा रखी है। देखिए बेसिक वीडियोस मैंने आप लोगों को करवा रखी है। अब बेसिक वीडियो के साथ साथ मैंने प्रोनाउन को डिटेल से करना स्टार्ट कर दिया है। और अब तक प्रोनाउन का हम कितना सिलेबस कर चुके हैं कि प्रोनाउन अब कितना रह गया और कितना हमने ख़त्म कर लिया उसको देख लेते हैं। देखिए पर्सनल जो प्रोनाउन है ये इतने ही टाइप्स के हैं, कुछ मिसलेनियस टाइप के आएंगे वो हम देख लेंगे, एक मिसलेनियस का और मान लेते हैं। देखिए अगर ये सारे के सारे टाइप्स हमें आ गए तो समझ लो प्रोनाउन हमारा कंप्लीट हो गया। और कितने हमने कर लिए, पर्सनल प्रोनाउन हमारा खत्म हो चुका है, पोसेसिव प्रोनाउन हम हमारा खत्म हो चुका है। हर एक कॉन्सेप्ट को मैंने आपको अच्छे से बिल्कुल मतलब डिटेल से समझाया है, विद एरर के साथ आप लोगों को समझाया है। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हमारा हो चुका है, एम्फेटिक प्रोनाउन हमारा हो चुका है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन हमारा हो चुका है, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन हमारा हो चुका है। और डेमोन्स्ट्रेटिव के बाद मैंने आप लोगों को बेसिक की मुझे ज़रूरत आ पड़ी थी कि मुझे कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट की ज़रूरत है, वो मैंने आप लोगों को करवाए थे। उस बेसिक में मैंने आप लोगों को क्या करवाया था, प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल और इन्फिनिटी, जीरंड। ये आप लोगों को बताए थे कि कैसे हम किसी सेंटेंस के अंदर पहचानेंगे कि कौन सा जीरंड है, कौन सा प्रेजेंट पार्टिसिपल है, पास्ट पार्टिसिपल है, इन्फिनिटी है, इनका यूज, इनकी फंक्शनिंग, सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को करवाई थी बेसिक के अंदर। तकरीबन उसकी दो या तीन वीडियो मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करा रखी है। एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है English Grammar करके, आप जाएंगे तो आपको सारी की सारी वीडियो वहाँ मिल जाएंगी। तो अब तक हमने कितना कर लिया है, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन तक कर लिया है। और आज हम क्या कर रहे हैं, रिलेटिव प्रोनाउन कर रहे हैं। अब ये रिलेटिव प्रोनाउन भी थोड़ा सा लेंथी होने वाला है क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट हैं, हु, हुम, व्हाट, इनको लेकर, दैट, इनको लेकर भी हर एक अलग से वीडियो बनने वाली है, तब ये रिलेटिव प्रोनाउन आएगा समझ में कि हाँ अभी रिलेटिव प्रोनाउन क्या होते हैं। और अब मुझसे पूछो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है प्रोनाउन के अंदर, तो यही है, रिलेटिव प्रोनाउन है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। रिलेटिव प्रोनाउन के बाद डेमोन्स्ट्रेटिव कह सकते हो, या फिर ऐसे घटती हुई चीज़ें चलेंगी, डिस्ट्रीब्यूटिव, एम्फेटिक, रिफ्लेक्सिव, पोसेसिव, यानी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रिलेटिव प्रोनाउन। रेसिप्रोकल नहीं है, इंटेरोगेटिव इतना नहीं है, Indefinite नहीं है, ये तो बिल्कुल ईजी से हैं, इतने इनके ऊपर एरर भी नहीं आते। सबसे ज़्यादा एरर आ सकते हैं तो इसके ऊपर, रिलेटिव प्रोनाउन के ऊपर। तो हम ये करने वाले हैं। और आज हम करेंगे क्या, आज हम करेंगे रिलेटिव प्रोनाउन में हु या हुम के ऊपर कि भाई ये क्या चीज़ें होती हैं। देखिए रिलेटिव प्रोनाउन में who, whom, whose, which, that, what भी होते हैं। ये चीज़ें जो होती हैं वो जोड़ने के लिए प्रयुक्त की जाती हैं, जोड़ने के लिए इनका यूज़ किया जाता है। देखिए रिलेटिव प्रोनाउन को प्रोनाउन प्लस में कंजंक्शन कहा जाता है। अभी समझाऊंगा प्रोनाउन प्लस में कंजंक्शन क्यों कहा जाता है। प्रोनाउन को इसलिए क्योंकि ये किसी Noun की जगह पे आएगा, कंजंक्शन इसलिए क्योंकि ये जोड़ने का काम करेगा। ठीक है, कंजंक्शन जोड़ने का मतलब देखिए क्लोज आपको मैंने बता रखे हैं कि क्लोज क्या होते हैं, जिसके अंदर वर्ब प्लस में सब्जेक्ट का आपको पेयर मिल जाए। वर्ब प्लस में सब्जेक्ट का मतलब, या सब्जेक्ट प्लस में वर्ब को मैंने उल्टा लिख दिया, सब्जेक्ट प्लस में वर्ब का आपको पेयर मिल जाए तो उसमें उसको हम क्या कहेंगे, क्लोज कहेंगे। अब दो क्लोज को जोड़ने के लिए क्या चाहिए होती है, यहाँ पर भी अगर एक क्लोज लिखा हो, यहाँ पर भी अगर एक क्लोज लिखा हो, तो उन दोनों को जोड़ने के लिए क्या चाहिए होती है, कंजंक्शन चाहिए होती है। ठीक है, तो कंजंक्शन वहाँ काम आती है। तो प्रोनाउन जो है ये रिलेटिव प्रोनाउन, वो प्रोनाउन प्लस में कंजंक्शन दोनों काम कर देते हैं। देखिए जरा, मैंने आप लोगों को पोसेसिव प्रोनाउन बताया था। ठीक है, पोसेसिव प्रोनाउन का काम क्या था, पोसेसिव प्रोनाउन का था अधिकार भी जताना और किसी Noun की जगह पे आना। देखा जाए तो पोसेसिव प्रोनाउन भी तो दो ही काम कर रहा था ना। देखिए ये जो मैंने पोसेसिव प्रोनाउन जब आप लोगों को करवाया था, पोसेशन का मतलब होता है अधिकार जताना, तो ये अधिकार भी जता रहा था। जैसे मैं कह रहा था माई, माई कार, अगर मैं इसको my car, इसको मैं ऐसे लिखूं माइन, तो माइन के अंदर ये एक अधिकार जताने वाला भी आ गया और इसकी रिपीटिशन भी रुक गई, तो दो काम तो ये भी कर रहा था। रिफ-, ऐसी रिफ्लेक्सिव था, ऐसी डिस्ट्रीब्यूटिव हो गया, ये डेमोन्स्ट्रेटिव, सारी चीज़ें जो हैं वो लगभग दो दो काम कर रहे थे। अब यहाँ पर रिलेटिव भी दो काम करेगा आपके लिए। दो काम कौन से, देखिए एक तो ये प्रोनाउन बनेगा, साथ ही साथ ये कंजंक्शन का भी काम करेगा। क्लियर यहाँ पे। और अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे हु या हुम के ऊपर कैसे कॉन्सेप्ट आते हैं या फिर कैसे एरर आते हैं, हम उनको कैसे जानेंगे, कैसे उनको चीज़ों को समझेंगे। ठीक है, एक तो चीज़ आपको ये पता होनी चाहिए कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, मैंने आप लोगों को बार बार कहा है कि किसी भी सेंटेंस को हम करते हैं तो हम कैसे कर रहे हैं, उसको ब्रेक कर रहे हैं, उसके अंदर हमें पता होता है कि सब्जेक्ट क्या होता है, वर्ब क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है। तो अगर मैं यहाँ पर आप लोगों को एक सेंटेंस लिखूँ, मैं सेंटेंस लिखता हूँ him, him was, him was playing cricket, him was playing cricket. अरे अपने आप ही चल रहा है इतना लंबा है, him was playing cricket, cricket है ये। अब मैं आपसे पूछूं कि यह सही है, तो आप कहोगे सर सही नहीं है। सही काहे नहीं है, सही इसलिए नहीं है सर ये हिम नहीं आना है, यहाँ पर ही आना है। तो एक तो ये दिक्कत होगी, दिक्कत क्या, ये तो आपको समझ में आ गई, बिल्कुल आसान सी चीज़ है आ, कि हिम नहीं आएगा यहाँ पर ही आएगा, क्योंकि आप लोगों ने पढ़ रखा है कि सर क्यों आएगा ही, क्योंकि सर बात यह है कि आपने प्लेइंग एक वर्ब लगा रखी है और इस वर्ब को अपना चाहिए सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट लगाओ ना, ये ऑब्जेक्टिव केस क्या कर रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पर आएगा ही। सेम टू सेम ऐसे ही यहाँ पर हु और हुम के साथ होते हैं। हु जो होता है वो एक सब्जेक्टिव केस के लिए यूज होता है और हुम जो होता है वो एक ऑब्जेक्टिव केस के लिए यूज होता है। क्लियर यहाँ पे। अब इसको सेंटेंस में हम कर लेते हैं। आपके सामने ये चार सेंटेंस दिए हैं, इन चारों के सेंटेंस को करते हुए हम चीज़ों को समझेंगे कि हु और हुम का एरर कैसे आता है अपने एग्जाम के ऊपर।
तो पहला सेंटेंस है they rewarded the man whom saved the drowning child, मतलब डूबते हुआ बच्चा। ड्राइंग चाइल्ड का मतलब होता है डूबता हुआ। अब यहाँ पर देखते हैं इसमें वर्ब क्या है, वर्ब है रिवॉर्ड। रिवॉर्ड, रिवॉर्डेड, रिवॉर्डेड। कैसे वर्ब की पहचान करेंगे? अरे सर वर्ब उसको कहते हैं ना जो एक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं और जिसकी तीन फॉर्म होती हैं। ये रहा वो रिवॉर्ड, रिवॉर्डेड, रिवॉर्डेड वर्ब है ये। ओके, ये वर्ब होगी। अब रिवॉर्ड किसने किया? दे ने किया। तो दे इस काम को करने वाला कौन है? ये दे है, तो दे क्या है? सब्जेक्ट है। ये रिवॉर्ड किसको कर दिया, किसको सम्मानित कर दिया? अरे मैन को कर दिया सर। तो मैन क्या बनेगा? मैन बनेगा ऑब्जेक्ट। दा क्या है? आर्टिकल। क्लियर। यहाँ पे आगे चलते हैं। जब हम आगे गए तो आगे हमने देखा कि सेव, सेव्ड, सेव्ड, एक और वर्ब लिखी हुई है सर। तो मैं एक काम करता हूँ बच्चों, इसको लिख लेते हैं वर्ब की सेकंड वर्ब। ये वर्ब होगी, ये फर्स्ट वर्ब होगी, ये सेकंड वर्ब होगी, ठीक है। अब सेव्ड किसको बचा लिया भाई? किसको बचा लिया? इसको बचा लिया बच्चे को, तो बच्चा बनेगा ऑब्जेक्ट। और ये क्या कर रहा है? ड्राइंग। ड्राइंग का मतलब तो डूबता हुआ, इस बच्चे को क्वालिफाई कर रहा है नहीं कर रहा, तो ये बनेगा एडजेक्टिव। एडजेक्टिव बोले तो इसको बोलते हैं हम प्रेजेंट पार्टिसिपल। कहा था ना मैंने, बार बार सेंटेंस में आएंगे प्रेजेंट पार्टिसिपल, जीरंड, इन्फिनिटी। ऐसा नहीं है कि एक बार आगे मैंने कॉन्सेप्ट करा दिया तो नहीं। अब क्योंकि मुझे ज़रूरत है, मुझे आने वाले सेंटेंस में इनकी ज़रूरत है, इसलिए मैंने आप लोगों को बेसिक करवा रखा है। ये वीडियो ज़्यादातर उन बच्चों का अच्छे से समझ में आएगी, या तो उन्होंने कहीं से English Grammar सीख रखी होगी, वो अपने आप को और पॉलिश करना चाहते हैं, या फिर जो पहले से वीडियो देखते आ रहे हैं उनको समझ में आने वाली है, या एकदम से जीरो वाला बच्चा यहाँ पर आके बैठेगा तो सर ये क्या चल रहा है, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल कैसे हो गया, हमको तो कुछ समझ नहीं आ रहा, आपने वर्ब कैसे करवा दिया, सब्जेक्ट कैसे करवा दिया, ये ऑब्जेक्ट कैसे, हर एक की परिभाषा मैंने आप लोगों को अपनी प्रीवियस वीडियोज़ के अंदर दे रखी है, तो जाकर देख लो। अब उन्हीं प्रीवियस वीडियोज़ में मैंने आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट बार बार करवाया। वो कॉन्सेप्ट ये है कि अगर सब्जेक्ट आएगा तो उसके लिए तो वर्ब आएगी ही आएगी, अगर सब्जेक्ट आएगा उसके लिए वर्ब आएगी आएगी, या फिर कहूँ अगर वर्ब आएगी तो उसके लिए सब्जेक्ट आएगा ही आएगा, ये तो कंपलसरी है। इवन मैंने आप लोगों को ये सेंटेंस के कितने टाइप होते हैं उसके अंदर हर एक चीज़ बारीकी से करवाई हुई है। एक ये चीज़ तो यहाँ पर देखिए, ये रही वर्ब। अब यहाँ पर ये वर्ब फर्स्ट थी, इसको तो अपना सब्जेक्ट मिल गया, सब्जेक्ट नंबर वन। यहाँ पर ये रही सेकंड वर्ब, ये द आर्टिकल है, ए एन द तीन आर्टिकल होते हैं, तो ये तीन ये द तो आर्टिकल हो गए। अब यहाँ पर ये वर्ब रही, इस वर्ब के लिए यहाँ पर तो ऑब्जेक्ट आया हुआ है, ये एडजेक्टिव बना हुआ है, यहाँ पर सारी चीज़ें बनी हुई हैं, लेकिन इस वर्ब को क्या अपना ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट मिला क्या? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो इस वर्ब को अपना क्या चाहिए? सब्जेक्ट चाहिए। और सब्जेक्ट बनने का काम कौन करेगा? मैंने क्या कहा, अरे सब्जेक्ट बनने का काम करता है हु। हुम कौन होता है? हुम तो ऑब्जेक्ट बनने का काम करता है। तो यहाँ हुम नहीं आएगा, यहाँ आएगा हु, तो ये एम कटेगा, तो ये होगा हु, इस सेव वर्ब का ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बनेगा यहाँ पे। क्लियर। अब ये हु जो है वो रेफर किसको कर रहा है, किस Noun के लिए जगह, किस Noun के लिए आया? इस मैन के लिए आया हुआ है यहाँ पे ये। They rewarded the man who saved the drowning child. उन्होंने बचा लिया किसको, मतलब उन्होंने सम्मानित किया उस इंसान को जिसने बचाया था इस डूबते हुए बच्चे को।
तो ये मैन को रेफर करने वाला हु हो गया यहाँ पे, और इस वर्ब के लिए यहाँ पे सब्जेक्ट बन गया, तो इसने यहाँ पर प्रोनाउन का काम कर दिया। अब प्रोनाउन का काम कर दिया, सर आपने बोला था ये प्रोनाउन प्लस में, प्रोनाउन प्लस में कंजंक्शन है, प्रोनाउन प्लस में कंजंक्शन है, कंजंक्शन का काम, काम कहाँ काम कर रहा है देखो जरा। तो क्लोज ये रहा एक, और यहाँ पर दूसरा रहा क्लोज, ठीक है। मैंने क्या कहा, सब्जेक्ट प्लस में वर्ब के पेयर को हम क्या कहते हैं, क्लोज ही तो कहते हैं भाई। ये रहा एक क्लोज और ये रहा क्लोज। तो ये जरा यहाँ पर देखो, ये दो क्लोज हो गए, ये क्लोज वन, ये क्लोज टू, इन दो क्लोज को जोड़ने के लिए क्या चाहिए, कंजंक्शन चाहिए होती है। कंजंक्शन कहाँ है भाई, ये रही, यही कंजंक्शन है, यही कंजंक्शन है, और यही यहाँ पर आपके लिए रिलेटिव ये प्रोनाउन है। तो दो काम कर दिया ना रिलेटिव प्रोनाउन, देखिए दो ही काम कर रहा होता है। एक कौन सा आपके Noun की रिपीटेशन रोक दी, और साथ ही साथ दूसरा कौन सा, ये दो क्लोज को जोड़ने का काम कर दिया। तो ये रिलेटिव प्रोनाउन का काम होता है। क्लियर। अब यहाँ पर हु क्यों नहीं आया, हुम क्यों नहीं आया, हुआ है क्योंकि यहाँ पे इस सब्जेक्ट, इस वर्ब को अपने लिए सब्जेक्ट चाहिए था। ये कॉन्सेप्ट होता है। रूल होते हैं ना, कई कहते हैं कि एक ट्रिक दे देते हैं, देखो ट्रिक से भी कुछ चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन आपको लॉन्ग टर्म वो चीज़ें याद रखनी होती हैं, प्रोबेबिलिटी आपको याद रखने की ज़्यादा करनी है, तो ऑब्वियसली आपको उसके कॉन्सेप्ट की जरूरत पड़ेगी। तो ये कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हैं। जब आप एग्जाम में जाएंगे तो एग्जाम में आप देखेंगे अरे हु लगा हुआ है, हुम लगा हुआ है, फटदनी से देखेंगे कि या ये सब्जेक्ट बनाना है या ऑब्जेक्ट बनाना है। जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उन चीज़ों से हो जाएगा। और हम मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा, जब आपका प्रोनाउन का पूरा कॉन्सेप्ट हो जाएगा, मैं उसके कम से कम आपको 100 या 150 जो एरर है वो करवाऊंगा, ताकि आपका प्रोनाउन का कॉन्सेप्ट जो है वो एकदम क्रिस्टल क्लियर हो। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये चीज़ें करवाई मैंने, आज ये एरर करवा रहे हैं, फिर सारा मिक्स आएगा, सब चीज़ों को हम करने वाले हैं। तो ये हो गया पहला सेंटेंस। सेकंड सेंटेंस पे देखो, police caught the boy whom stole your wallet. Police ने पकड़ लिया था उस बच्चे को जिसने चुराया था तुम्हारा वॉलेट। अब यहाँ पर वर्ब क्या है, कैच, कॉट, कॉट, तो ये होगी वर्ब, ये होगी वर्ब। इसके लिए वर्ब सब्जेक्ट कहाँ है, सब्जेक्ट है पुलिस। किसको पकड़ लिया, बॉय को। बॉय क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट। अगले में ये रहा वर्ब, भैया stole what, stole wallet, wallet बनेगा ऑब्जेक्ट। किसका वॉलेट, तुम्हारा, यूअर, तो पोसेसिव, पोसेसिव एडजेक्टिव। क्लियर यहाँ पे, तो ये हो गया पोसेसिव एडजेक्टिव। अब यहां पर इस वर्ब को तो अपना सब्जेक्ट मिल गया, इस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट तो मिला हुआ है, लेकिन इसको अपना सब्जेक्ट नहीं मिला। देखो एक वर्ब के लिए ऑब्जेक्ट आए ना आए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वर्ब को अपना सब्जेक्ट तो 100% चाहिए ही चाहिए। तो ये वर्ब रही, इसको अपना सब्जेक्ट मांगता, भैया इसको सब्जेक्ट कहाँ मिलेगा, इसके पीछे तो आपने हुम लगा रखा है, हुम क्या काम करता है, हुम तो भैया ऑब्जेक्ट बनने का काम कर देता है। यहाँ लिख देते हैं हु जो होता है वो होता है सब्जेक्ट, और हुम जो होता है वो होता है ऑब्जेक्ट। तो ये हो गया। अब यहाँ पर हुम लगा हुआ है, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है, तो क्या करें भैया, इस एम को हटाओ, यानी हुम को हटाओ, हु बनाओ, इसके लिए यहाँ पर सब्जेक्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे इस हु जो ये हु जो है वो इस टोल वर्ब के लिए सब्जेक्ट का काम कर देगा, रेफर इस बॉय को कर देगा, और ये दो क्लोज हैं क्योंकि यहाँ रही वर्ब, ये रही वर्ब, सब्जेक्ट सब्जेक्ट आए हुए हैं इनके लिए, तो दो क्लोज हैं, क्लोज को जोड़ने के लिए इसने कंजंक्शन का भी काम कर दिया। तो रिलेटिव प्रोनाउन, प्रोनाउन प्लस में कंजंक्शन दो काम कर देते हैं। अब किसके लिए क्या चाहिए आपके सामने है, तभी मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग से सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, वर्ब ये सारी चीज़ें सिखा रहा हूँ मैं शुरुआत से। सेंटेंस को ब्रेक करना आपके कॉन्सेप्ट को और ज़्यादा क्लियर कर देता है। आपको एग्जाम में ब्रेक नहीं करने हैं, आप ब्रेक इतना ही करेंगे कि भैया आप यहाँ से जब एग्जाम देने जाएं तो इसकी इतनी प्रैक्टिस कर लें, आपके दिमाग में वो चीज़ें होने लग जाएं। जैसे हमें मैथ मैथमेटिक्स करते हैं तो मैथमेटिक्स की चीज़ें हमारे दिमाग में ऑटोमेटिकली हो जाती हैं। अब वहाँ पर two into two into two, अरे यहाँ पर टू इंटू फोर ये तो लिख के नहीं बैठोगे ना टेबल, अरे आपके दिमाग में क्योंकि आपने उसकी इतनी रिपीट इतनी याद कर रखी है तो वो आपको बस आपने सोचा और आपको पता चल गया वो सेम टू सेम हम, हम यही करने वाले हैं। अगला सेंटेंस देख लो, they caught the boy, they caught the boy who या स्लैश हुम you are chasing. अब वीडियो पॉज कर लीजिए और खुद करके देखिए इसमें क्या आना है। उम्मीद करता हूँ आपने करने की कोशिश की होगी, खैर नहीं की तो मैं करवा देता हूँ। ये वही है सेम टू सेम, ये होगी वर्ब। भैया किसने पकड़ लिया, इसने दे ने पकड़ लिया तो ये बनेगा सब्जेक्ट। किसको पकड़ लिया, बॉय को, बॉय बनेगा ऑब्जेक्ट। आगे हम देखेंगे वर मेन वर्ब है, चेजिंग है और ये वर हेल्पिंग वर्ब है, चेजिंग मेन वर्ब है। You were chasing जिसका तुम पीछा कर रहे थे, यू जो है वो इस चीज़ को कर रहा है, सब्जेक्ट हो गया। देखिए इस वर्ब के लिए तो यहाँ पर सब्जेक्ट आ गया, इस वर्ब के लिए यहाँ पर सब्जेक्ट आ गया, तो भैया दो सब्जेक्ट पूरे तो हो गए अपने, जितने नंबर ऑफ सब्जेक्ट हैं उतनी नंबर ऑफ वर्ब है हमारे सामने। अब मुझे बताओ यहाँ हु की कोई ज़रूरत पड़ेगी क्या हमको? बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ पर क्या होगी, यहाँ पर हुम आएगा, हुम आएगा तो ये इस चेजिंग का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, ऑब्जेक्ट बन जाएगा तो ये बॉय को रेफर कर रहा है। भाई किसको पकड़ रहे थे तुम? उस बॉय को पकड़ रहे थे जिसने तुम्हारा चुराया, बटुआ चुराया था या जिसका तुम पीछा कर रहे थे। दे कोट द बॉय, उन्होंने पकड़ लिया उस लड़के को जिसका तुम पीछा कर रहे थे। किसका पीछा कर रहे थे? उस लड़के का। कौन कर रहे थे तुम? यू। तो यू यहाँ पे सब्जेक्ट है, चेजिंग किसका? उस हुम का। हुम किसको रेफर कर रहा है? इस बॉय को। तो इसने कंजंक्शन का भी काम कर दिया क्योंकि दो क्लोज हैं उनको जोड़ने का काम कर दिया यहाँ पे। क्लियर हुआ? आओ जरा अगले सेंटेंस पे चलते हैं। The boy who we have selected, the boy, the boys who we have selected in our team are playing in the field. अब इसको देख लेते हैं। अब यहाँ पर वर्ब, यहाँ पर सबसे पहले बॉयज, बॉयज है यहाँ पे सब्जेक्ट, ये who, you who यहाँ पर आपको पता है सब्जेक्ट का काम करेगा, वी एक और सब्जेक्ट है, हैव हेल्पिंग वर्ब है और सेलेक्टेड मेन वर्ब है। ये इसके लिए आई हुई है, ध्यान रखना ये इसके लिए आई हुई है। इन क्या है? इन प्रीपोजिशन है, टीम प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। आवर इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव है। Are playing in the field in preposition है, फील्ड इन प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, the article है, ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब है। अब देखिए स्टार्टिंग में अगर सब्जेक्ट को अपनी वर्ब नहीं मिलती है तो वो वेट करता है कि उसको आखिर में मिल जाती है। तो एक्चुअल में ये जो आर है, ये जो आर है वो इस बॉय के लिए आई हुई है। ये जो आर है वो एक्चुअल में इस बॉयज के लिए आई हुई है। The boys who we have selected in our team are playing in the field. जिन जिन लड़कों को हमने हमारी सिलेक्ट टीम में सेलेक्ट किया था वो खेल रहे हैं मैदान में। तो ये आर जो है वो इस बॉयज़ के लिए आया हुआ है। तो एक्चुअल में ये वर्ब इसके लिए आई हुई है, ये वाली है वाली वर्ब ये इस वी के लिए आई हुई है। अब मुझे बताओ ये हु एक और सब्जेक्ट आप बना के बैठे हो, क्या इसकी ज़रूरत है हमें? क्या इसकी ज़रूरत पड़ेगी हमको? नहीं भाई, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि एक और वर्ब नहीं है हमारे पास। अगर इसको सब्जेक्ट बनाओगे तो ये कहेगा कि लाओ मेरे लिए वर्ब लेके आओ, तो वर्ब है नहीं हमारे पास। तो इस हु को हम क्या करेंगे, इस हु को हम कन्वर्ट कर देंगे हु में। इस सिलेक्टेड का किसको भैया, जिसको किसको सिलेक्ट किया था, इन इनको हुम को सिलेक्ट किया था, सिलेक्ट किनके लिए, ये बॉयज, बॉयज आ जाएगा, बॉयज को रेफर कर देगा ये। तो यहाँ पर कंजंक्शन का काम कर देगा दो क्लोज को जोड़ने के लिए, और साथ ही साथ इस सिलेक्टेड का ऑब्जेक्ट भी बन जाएगा यहाँ पे। तो ऐसे आते हैं एरर को, और ऐसे ही हमें करना है। देखिए जितनी बार हम प्रैक्टिस कर लेंगे तो ये चीज़ें जो है मैं यहाँ पर करवा रहा हूँ आपके सामने। आपको एग्जाम में चीज़ों को ब्रेक नहीं करना है, वहाँ पे आपके दिमाग में वो चीज़ें हो रही होंगी क्योंकि हम इतनी प्रैक्टिस कर चुके होंगे। ये सारी चीज़ें जो मैंने करवाई हैं आप लोगों को, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, ये इसको हुम का हु में कन्वर्ट करना या हु को हुम में कन्वर्ट करना, जस्ट because of आपकी याद करने की जो क्षमता है वो बढ़ जाए, चीज़ें जो है काफ़ी लंबे टाइम तक आपको याद रहें। अब बार बार रिवीजन करने बैठेंगे उस चीज़ों को, रूल रट्टा फिर वही बिठाएंगे, तो वो चीज़ें आपके उस वक्त एग्जाम में काम नहीं आती हैं। कॉन्सेप्ट काम आता है। बेशक ये कॉन्सेप्ट आप लोगों के स्पीकिंग में भी काम आने वाली है चीज़ें, आप, आपकी अंडरस्टैंडिंग पावर बढ़ाती है। आप कुछ भी चीज़ों को पढ़ते हैं ये आपके काम आएंगे वो चीज़ें। तो केवल ये नहीं है कि आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो चीज़ें करनी है, आपको अपनी लाइफ में कुछ आपको इम्प्रूव करना है, अपनी नॉलेज को इम्प्रूव करना है, then ये अच्छी चीज़ है आपके लिए, आपको कॉन्सेप्ट चीज़ें मिल रही हैं। क्लियर? तो ये चीज़ें हो गई। अब एक प्रैक्टिस मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। खैर ये नहीं हो पाएगा, ये थोड़ा सा आ, मैं ही करवाऊंगा ये आप लोगों को। मैंने पहले सोचा था कि आप लोगों को वीडियो पोस्ट करने के लिए कहता हूँ और आप कर लीजिए, ये सोचा था मैंने, बट नहीं, कुछ एक चीज़ें और हैं। थोड़ा सा बढ़िया कॉन्सेप्ट है, हु हुम के ऊपर ही है, बट जो पिछले से करवाया वो ईजी था, अब थोड़ा सा बढ़िया कॉन्सेप्ट आ रहा है यहाँ पे। अब जरा देखो, Rohan helped the woman whom he thought had cancer. अब यहाँ पर फिर से वर्ब क्या है, वर्ब है helped, main verb number one. Helped के लिए यहाँ पे सब्जेक्ट कौन है, रोहन है। हेल्प्ड किसकी की, वुमेन की की, तो वुमेन क्या है, ऑब्जेक्ट है। ही क्या है, अरे सब्जेक्टिव केस होता है sir. Thought main verb number दो होता है। हैड मेन वर्ब नंबर तीन हो गया, ये दो हो गया, ये तीन हो गया। आपको पता है वो कि हैव हैज, हैड, ये हेल्पिंग वर्ब भी होती हैं, ये हेल्पिंग वर्ब भी होती हैं और ये मेन वर्ब भी होती है। हेल्पिंग वर्ब भी होती है और ये मेन वर्ब भी होती है। मेन वर्ब कब होती हैं? जब इनके बाद कोई अलग से वर्ब ना आ रही हो। हेल्पिंग वर्ब कब होती है? जब इनके बाद अलग से वर्ब आ रही हो। तो इसके बाद कोई वर्ब आ नहीं रही, इसलिए ये मेन वर्ब खुद है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर अब जरा देखो कितनी वर्ब है, एक, ये दो और ये तीन। सब्जेक्ट कितने हैं? रोहन एक, ही दो, और कहाँ है सब्जेक्ट? सब्जेक्ट तो कहीं नहीं है, द आर्टिकल है। कैंसर, हेड कैंसर, ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है यहाँ पे। तो इस वर्ब को क्या चाहिए? इस वर्ब को चाहिए अपना सब्जेक्ट। तो इसका सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट कौन बनेगा? अरे भैया ये हुम, ये बनेगा सब्जेक्ट। लेकिन हुम तो भैया ऑब्जेक्टिव का काम करता है, ऑब्जेक्ट केस का काम करता है। तो सर कहाँ क्या कर रहे हो, एम हटा दो ना, तो हु बनाओ इसको। तो हु बनाया तो ये वुमन को रेफर कर रहा है, इस हेड के लिए सब्जेक्ट का काम कर देगा, सब्जेक्ट आ गया। और क्लोज को जोड़ने के लिए यहाँ पर इसने कंजंक्शन का काम कर दिया। अब जरा देखिए इसमें क्लोज कितने हैं इस सेंटेंस के अंदर? सर क्लोज तो हमें कहीं ना कहीं इसके अंदर तीन क्लोज नजर आए। जरा देखो, अगर मेन वर्ब तीन लिखी हुई है ना, तो सब्जेक्ट भी तीन मिलेंगे, वर्ब भी तीन मिलेंगे, और एक और सब्जेक्ट वर्ब के पेयर को, सब्जेक्ट और वर्ब के पेयर को हम एक क्लोज कहते हैं। तो तीन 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 सब्जेक्ट हैं, तीन वर्ब है, तो तीन क्लोज हो गए वहां पे। सर तीन क्लोज लगे हुए हैं और आपने कंजंक्शन एक कैसे लगा दी? कंजंक्शन भी तो दो ही लगनी चाहिए ना भाई, सिंपल सी चीज़ है। दो चीज़ों को जोड़ रहे हो तो कुछ ना कुछ यहाँ पे लगाए, लेकिन तीन चीज़ों को जोड़ रहे हो तो दो चीज़ें चाहिए होती हैं, सिंपल समझे ना आप। तो सर यहाँ पर तीन चीज़ों को जोड़ रहे हो आप, तो एक कंजंक्शन से काहे काम चलवा रहे हो, कंजूस हो क्या? मैंने कहा नहीं, बात ऐसी नहीं है, कंजूस नहीं है। बात यह है कि देखिए कंजंक्शन जो है वो यहाँ पर एक ही आएगी, सेकंड वाली कंजंक्शन यहाँ पे थोड़ी सी हमने ना उसको एक बार भगा दिया, थोड़ा सा मैंने कहा छुट्टी लेके आओ यार तुम, थोड़ा सा हम करेंगे तुम्हारे साथ, एक बार बढ़िया सा खेलेंगे तुम्हारे साथ। तो एक्चुअल में बात क्या है, यहाँ पर एक कंजंक्शन से काम चल जाएगा, दूसरी कंजंक्शन कहाँ है अभी थोड़ी देर में मैं उसके बारे में डिस्कस करूँगा। एक बढ़िया सा कॉन्सेप्ट है, हम उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, बस थोड़ा सा पेशेंस रखो, पहले ये समझ लो। ऐसा नहीं है कि आ, क्या यहाँ पर कंजंक्शन आ नहीं सकती, आ सकती है, बेशक लगाओ, हटा भी सकते हैं, लगा भी सकते हैं। कौन सी कंजंक्शन है, थोड़ा सा तो धैर्य रखो, थोड़ा सा अपने आप को थाम के रखो, समझा। आगे आओ, ये वाला कॉन्सेप्ट हो गया, मतलब पहला सेंटेंस हो गया, सेकंड वाले सेंटेंस पे चलो, सेम वही है। मैंने आप लोगों को यहाँ पर एक एक कॉन्सेप्ट को, बढ़िया से कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए लिखा है। देखो यहाँ पर आप कॉमा लगाओ ना लगाओ, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। कहीं सोचो सर ये कॉमा तो नहीं आ गया कंजंक्शन की जगह पे, ना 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 ना, ऐसी बात नहीं है बच्चे। अगले में देखो जरा, अगले में देखो, we met the boy whom you said had a gold medal, had won a gold medal. हम मिले उस लड़के से जिसने तुमने कहा था कि उसने गोल्ड मेडल जीता है। तो मैट हो गया यहाँ पे मेन वर्ब नंबर एक, वी हो गया सब्जेक्ट। अरे मैट किससे किससे मिले, बॉय से, तो बॉय बनेगा ऑब्जेक्ट। तो यू एक और सब्जेक्ट, ठीक है, सब सैड एक और main verb, main verb number दो कर लेते हैं। Had helping verb, won main verb number तीन, वोन what gold medal, तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट। ये Noun है, कंपाउंड Noun कहते हैं इसको। दो Noun, दो वर्ड मिलके एक Noun का काम कर देते हैं तो उसको कंपाउंड Noun कहा जाता है, ध्यान रखना इस चीज को, क्लियर।
अब जरा देखो, ये रहा एक सब्जेक्ट और वर्ब, ये रहा एक सब्जेक्ट और एक वर्ब, यहाँ पर एक वर्ब है तो इसके लिए सब्जेक्ट चाहिए होता है, सब्जेक्ट चाहिए होता है तो सर का है टाइम पास कर रहे हो सर, ये हुम लिखा हुआ है, इसके काम करो ना, एम हटाओ इसको, हु बनाओ, इस वोन के लिए या हेड के लिए सब्जेक्ट का काम तो ये हु ही कर देगा, और दो क्लोज तीन क्लोज है जोड़ने के लिए कंजंक्शन यहाँ पर आ जाएगी, तो ये रही कंजंक्शन। सर सवाल अभी भी समझ में आया सर, अभी आपने बोला दो चीज़ों को जोड़ने के लिए कंजंक्शन चाहिए होती है, लेकिन क्या तीन चीज़ों को जोड़ने के लिए दो कंजंक्शन नहीं चाहिए होती है क्या? मैंने कहा बेशक चाहिए होती है, अभी थोड़ा सा धैर्य रखो ना यार, काहे इतनी जल्दी भागे जा रहे हो, हैं? काहे फुदक रहे हो, थोड़ा सा धीरे धीरे करेंगे इन चीज़ों को। We met the boy who you said had won a gold medal. तो इस हैड वोन के लिए जो सब्जेक्ट है ये हु का काम, ये हु बनेगा, और ये हु जो है रेफर किसको कर रहा है, इस बॉय को कहते कर रहा है। एंटीसीडेंट बोलते हैं जिसे, जो रिलेटिव प्रोनाउन आता है जिसको वो रेफर कर रहा होता है उसको एंटीसीडेंट बोला जाता है, ये एंटीसीडेंट है। क्लियर? यहाँ पे इस ये काम आएगा मेरे बहुत ज़्यादा, एंटीसीडेंट जो मैंने शब्द आप लोगों को बोला है। काफ़ी सारे सर टेक्निकल वर्ड्स लेके आते हो, देखिए टेक्नोलॉजी कुछ नहीं है इनकी, नाम है बस काली पीली का, मतलब आ, क्या कहते हैं, खोदा पहाड़ निकली चुईया वाली कहानी है। जब आप खोदने जाओगे तो कुछ नहीं है, वो चूहा ही है बिल्कुल, कुछ नहीं है उसके अंदर। आओ जरा एक और सेंटेंस कर लेते हैं, SSC में बहुत बार ये पूछा जाता है। The guests whom we were talking about have come are my cousins. जो गेस्ट यानी जो अतिथि हैं जिससे बातें कर रहे हैं हम, वे हमारे वो आ चुके हैं, वे मेरे कजन्स हैं, ठीक है। तो एक बार जरा इसको देखो, गेस्ट्स यहाँ पर क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। यार मैंने कहा जब अगर स्टार्टिंग में अगर सब्जेक्ट को वर्ब ना मिले तो कहाँ मिलती है, बाद में मिल जाती है, तो बाद में मिल रही है, इसको मिल जाएगी अभी थोड़ी देर रखो। तो वी वी यहाँ पे सब्जेक्ट है, were talking helping verb main verb, talking about पूरी एक फ्रेजल वर्ब है, ठीक है, पूरी एक फ्रेजल वर्ब है। जैसे मैं कहता हूँ ना लुक, लुक का मतलब होता है देखना। अब इसके बाद अगर एक प्रेपोजिशन लगा दो ना लुक आफ्टर, लुक आफ्टर का मतलब होता है देखभाल करना। एक वर्ब के साथ अगर प्रीपोजिशन आती है ना तो अपना एक मीनिंग भी चेंज करती है, उसको कहते हैं फ्रेजल वर्ब, ठीक है, फ्रेजल वर्ब है। तो ये टेक टॉकिंग अबाउट के बारे में, तो ये एक फ्रेजल वर्ब है, तो ये होगी मेन वर्ब, ठीक है, ये मेन वर्ब होगी। हैव क्या है यहाँ पे, हेल्पिंग वर्ब। कम क्या है, मेन वर्ब। यहाँ पर क्या है, हेल्पिंग मेन वर्ब। कजन्स क्या है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। माई इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव हो गया। क्लियर यहाँ पे। अब जरा देखो इस सब्जेक्ट को क्या चाहिए होता है, इसको अपने लिए इसके लिए अपने इस सब्जेक्ट को अपने लिए वर्ब चाहिए, कोई इस वर्ब को अपने लिए सब्जेक्ट चाहिए, तो ये रहा यहाँ पर आया हुआ है, ठीक है। अब इसके लिए अपने को सब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट आया हुआ है, इसके लिए वर्ब चाहिए होती है, तो देखो हैव कम लगा लो, द गेस्ट हैव कम या the guest are my cousin, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इस हैव को इस गेस्ट को दे दो या आर को इस गेस्ट को दे दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई वर्ब वर्ब दे दो, मीनिंग में थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा लेकिन सेंटेंस बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। तो हैव गेस्ट के लिए कर लो या आर, चलो आर कर लेते हैं, मैंने कहा ना लास्ट में आ जाती है, तो आर मैं कह देता हूँ ये आर जो है वो इस गेस्ट के लिए, तो ये होगी इसके लिए। तो यहाँ पर आप देखोगे तो इस वर्ब को तो अपना सब्जेक्ट मिल गया, इस वर्ब को अपने लिए अपना सब्जेक्ट मिल गया, क्या इस हैव कम को अपने लिए अपना सब्जेक्ट मिला? नहीं मिला। तो सर ये हुम बैठा तो सी, एक काम करो ना, इसका एम हटाओ, इसको हु बनाओ, ये सब्जेक्टिव बन जाएगा, और इस हैव को हु अपना सब्जेक्ट मिल जाएगा, सब्जेक्ट कह देंगे, कंजंक्शन का काम कर देगा ये। सर ये रहा सेंटेंस, तो यही तो था आपके सामने, ठीक है। तो ये आपके सामने SSC में बार बार पूछा जाता है। इस कुछ के इस, इस सेंटेंस के अंदर कुछ एक टेक्निकलिटी मतलब या कुछ एक प्रॉब्लम है, खैर वो भी मैं डिस्कस नहीं करूँगा, बाद में हम उसको डिस्कस करेंगे। काफ़ी अच्छा अगर आपको कॉन्सेप्ट आ जाएगा ना, वहाँ हम इसके ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। अच्छा, दो स्टूडेंट्स हु वांट, ये थोड़ा सा अलग है, ये है तो रिलेटिव प्रोनाउन से ही रिलेटेड थोड़ा बहुत, लेकिन हु होम का एरर नहीं है इसके अंदर, थोड़ा सा कुछ हटके इसके अंदर हम उसको देखने वाले हैं। आओ जरा, दोज स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स क्या हो गया यहाँ पे, सब्जेक्ट हो गया। दोज इसके ऊपर मतलब कि अधिकार नहीं, आ, इशारा करने वाले डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हो गया। दोज स्टूडेंट्स, अभी देख, रोक लेते हैं। हु यहाँ पे एक और सब्जेक्ट हो गया। वॉन्ट, वॉन्ट मेन वर्ब हो गया यहाँ पे। वॉन्ट टू स्कोर, स्कोर यहाँ पे इन्फिनिटी है, ये ये इन्फिनिटी है, ये ऑब्जेक्ट है इस वर्ब का। To score, score what, marks, marks object है इस इन्फिनिटी का, ध्यान हो तो। गुड मार्क्स, ये गुड जो है वो इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, इन प्रीपोजिशन है, इंग्लिश इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। दे एक और सब्जेक्ट आ गया, शुड हेल्पिंग वर्ब आ गई, फोकस मेन वर्ब आ गया, ऑन प्रीपोजिशन आ गया, रीडिंग प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट आ गया, ये जीरंड है, ठीक है, ये जीरंड है। ये चीज़ें मैंने कराई हैं, देखो आप आ रहे हैं ना, अभी थोड़ी देर पहले प्रेजेंट पार्टिसिपल आया, अभी आपके सामने इन्फिनिटी और जीरंड दोनों आ गए आपके सामने। तो बार बार इन चीज़ों का रिपीटिशन होगा। फिर से कह रहा हूँ, अगर आपने पिछली वाली वीडियोज़ नहीं देखी ना, आपको कॉन्सेप्ट समझना है, आपको चीज़ें क्लियर करनी है, तो आपको पिछली वाली वीडियोज़ देखनी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर तो वही होगा ना, आप टाइम पास कर रहे हो या आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, सर आ, सर कुछ समझ नहीं आ रहा, फिर आप भागोगे यहाँ से, ठीक है। तो चीज़ें आपको अच्छी मिल रही हैं, ये चीज़ें पेड हैं भाई, ऐसे ही नहीं है। मैं मतलब मैंने सोचा कि क्यों ना बच्चों का उनका भला किया जाए जिनको ज़रूरत है, इसलिए मैं पढ़ा रहा हूँ। ये चीज़ें पेड वाले कोर्स में मैं चलाता हूँ, जिसमें मतलब कि मैं ऑफलाइन जब पढ़ाता हूँ तो उन बच्चों को ये चीज़ें मैं करवा रहा हूँ और वो बहुत अच्छे से समझते हैं, उनको समझाता हूँ और चीज़ों को करवा रहा हूँ। वहाँ पे फ्री मिल रही है। देखिए चीज़ें फ्री नहीं है, आप सोचोगे कि सर ये फ्री है क्या? फ्री नहीं है, आप अपना टाइम दे रहे हो, अपना टाइम दे रहे हो और टाइम बहुत ज़्यादा कीमती है। आपको टाइम की अगर अहमियत नहीं है तो आपके लिए फ्री है, ठीक है, लेकिन टाइम की अहमियत है ना तो वो पैसे से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। फ्री फ्री कुछ नहीं मिलता इस दुनिया में, आपको कुछ ना कुछ उसके लिए पे करना पड़ता है। एक्टिव पे करो या पैसिव पे करो, लेकिन पे जरूर करोगे उसके लिए। तो यहाँ पर आप देख रहे देखो आपने क्या किया आ, इस सेंटेंस में, इस सब्जेक्ट के लिए वर्ब मेरे को चाहिए थी, मैंने कहा वेट करो, जैसे ऊपर वाले सेंटेंस में कहा था कि भाई जो अगर स्टार्टिंग में सब्जेक्ट को वर्ब नहीं मिलती तो लास्ट में मिल जाती है, तो हमने इसको बिठा के रखा कि बैठो भैया शांत शांत रहो, तुम्हारे लिए वर्ब आ जाएगी। इस वांट इस वांट के लिए अपने लिए वर्ब सब्जेक्ट चाहिए था, ये काम कर रहा है यहाँ पे, ये स्टूडेंट को रेफर कर रहा है, ठीक है। स्टूडेंट्स, अरे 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 क्या कर रहे हो यार, हाँ पता नहीं ये क्या हो गया यार। हाँ, ये वोंट के लिए सब्जेक्ट हु का हु बना हुआ है, ये हु जो है वो स्टूडेंट्स को रेफर कर रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पर एक देखेंगे तो इसके लिए तो अपना सब्जेक्ट आया हुआ है। अब यहाँ पर आप देखें तो इस स्टूडेंट्स को तो हमने बिठा के रखा था, इस सब्जेक्ट को हमने बिठा के रखा था, मैं शांत रहो यार तुम्हारे लिए आएगी सब्जेक्ट, वर्ब आएगी, लेकिन आगे तो कहीं वर्ब आई नहीं। तो दिक्कत कहाँ है सर, दिक्कत कहाँ आई? दिक्कत ये आ गई कि जो दे है ना, एक्चुअल में हमने फालतू घुसेड़ रखा है इसके अंदर, सुपरफ्लुअस कहते हैं इसको। मतलब ये दे है, हमने इस शुड के लिए एक तरीके से ये दे जो है हमने इसी को रेफर करने के लिए धक्के से दे लगा दिया, कोई जरूरत थोड़ा ना थी, शुड लिखते तो ये तब भी रेफर ही हो रहा था, यहाँ पे ये दे लगवा दिया, इसको वर्ब चाहिए थी, ये अपने लिए वर्ब मांग के बैठ गए यहाँ पे, इसको तो कुछ मिला ही नहीं, तो ये दे जो है फालतू लगा दिया यहाँ पे, सुपरफ्लुअस कहते हैं। तो ये एक एरर था, बस ऐसे ही थोड़ा सा हट के मैंने कराने की कोशिश की है, नहीं आया तो कोई बड़ी बात नहीं, हम इसको फिर से करेंगे। अभी मेरा मेन फोकस बस यहाँ तक था, उम्मीद है कि उम्मीद है कि आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ रही हों। अब एक कॉन्सेप्ट करते हैं, when to omit a conjunction, कि भाई कंजंक्शन को कब छोड़ा जाए। अभी थोड़ी देर पहले जैसे मैंने कहा ना, यहाँ पर तीन क्लोज थे, क्लोज तीन थे, इनको जोड़ने के लिए कंजंक्शन एक यूज कर रहा हूँ सर, ये कैसे कर रहे हो, इसी चीज़ को मुझे समझाना है, यही चीज़ हम समझने वाले हैं आज। बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है, चीज़ों को समझेंगे, आपकी इंग्लिश को समझने की क्षमता को और ज़्यादा ये इंक्रीज करने वाला है। देखिए, she said that she would join Ajay's batch, उसने कहा कि उसे अजय का बैच ज्वाइन करना चाहिए। तो एक बार जरा इसको ब्रेक कर लेते हैं। शी, शी यहाँ पर सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट, सैड यहाँ पर वर्ब होगी, दैट यहाँ पे कंजंक्शन होगी, सी यहाँ पे सब्जेक्ट नंबर दो हो गया, वुड यहाँ पे helping verb, main verb number दो join, join what batch, batch यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो गया, अजय इसके ऊपर अजय, अजय का बैच, तो अजय यहाँ पर इसके ऊपर अधिकार जताने वाला Noun है, पोसेसिव Noun के तौर पे यूज कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखना इसको। अभी आ रहा हूँ मैं, एक बार सारे ब्रेक कर लेते हैं। They thought that Rajat had broken the window, उन्होंने सोचा था कि रजत ने तोड़ी तोड़ी है वो विंडो, तो थॉट हो गया वर्ब, दे यहाँ पर सब्जेक्ट हो गया, और थॉट, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा थोड़ा सा यहाँ पर एक मिनट, अरे क्या हुआ, हाँ ठीक है, पी कहाँ है, ये रहा। They thought verb हो गया, दैट यहाँ पे कंजंक्शन हो गया, रजत यहाँ पे सब्जेक्ट नंबर दो हो गया, हैड हेल्पिंग वर्ब हो गया, ब्रोकन मेन वर्ब हो गया, ब्रोकन what window, window यहाँ पर ऑब्जेक्ट हो गया। क्लियर। एक बार ये सारा सेंटेंस ब्रेक कर लेते हैं। द आर्टिकल है, ध्यान रखना मैं आर्टिकल के नीचे लिख नहीं रहा हूँ कि वो आर्टिकल है, ए एंड द तीन आर्टिकल है, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही मैंने कहा था कि आप लोगों को ये चीज़ें पता होनी चाहिए। तो आगे आओ जरा, नो यहाँ पे मेन वर्ब है, आई सब्जेक्ट है, वेयर कंजंक्शन है, वर्ड वर्ब है ये एक तरीके का, ही सब्जेक्ट है, हैज हेल्पिंग वर्ब है, हिडन मेन वर्ब मेन वर्ब है, विंडो मनी, मनी यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है। क्लियर। अब जरा देखो, इन तीन सेंटेंस में। अब तीन तीन सेंटेंसेस में अब मैं आपके पहले वाले सेंटेंस के ऊपर आता हूँ, she said that she would join Ajay's batch. अब यहाँ पर मुझे एक बात बोलो, क्या मैं इस सेंटेंस को इस सैड के बाद यहाँ पर फुल स्टॉप लगा के इसको ख़त्म कर सकता हूँ क्या? शी सैड, उसने कहा, क्या यहाँ पर पॉसिबल है क्या? अभी अगर मैं अगर ये बात बोलूँ, अभी मैं किसी के सामने खड़ा हूँ तो मैंने कहा उसने कहा, अरे भाई पूरी बात तो बताओ किसने कहा, क्या कहा। ये जो सैड वर्ब है, देखिए ये चीज़ें वहाँ पर पॉसिबल हो सकती हैं जहाँ पर पहले से चीज़ें अंडरस्टूड हो। जैसे किसी ने कोई बात बोल दी, फिर कोई लड़का बोल के, लड़का खड़ा होकर कहता है सर उसने कहा ये बात, तो वहाँ पर तो चीज़ें पॉसिबल है अगर वो चीज़ें अंडरस्टूड है। लेकिन अगर अंडरस्टूड है ही नहीं, एकदम से कोई कमरे में आके आपको बोला उसने कहा, अरे आप पूछोगे तो उसे किसने कहा, क्या कहा, क्या बोल रहा है। तो ये जो वर्ब है वो एक तरीके की ट्रांजिटिव वर्ब है। याद आया नहीं आया? Transitive वर्ब है। Transitive वर्ब कौन होती हैं? जिनको अपना सब्जेक्ट, अपना ऑब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट चाहिए ही होता होता है। आप बात वहां पर स्टॉप नहीं कर सकते। शी सेड, इसके लिए अपना ऑब्जेक्ट चाहिए, इस सैड को अपना ऑब्जेक्ट चाहिए। अब मुझे एक बार जरा सोच कर बताओ, इस सैड को अपना ऑब्जेक्ट कहाँ मिलेगा? कौन है, कौन है इस सैड का ऑब्जेक्ट? ऑब्वियसली सेंटेंस में सेंटेंस बिल्कुल सही है, इस सेंटेंस के अंदर है ऑब्जेक्ट, इसका सैड वर्ब का ऑब्जेक्ट है, लेकिन सब्जेक्ट इसका ऑब्जेक्ट है कहाँ पर? शी सेड what, अरे क्या कहा उसने? उसने कही ये पूरी बात, उसने बात पूरी बोली। शी सेड, उसने कहा दैट कि she would join Ajay's batch, उसने कहा था कि कि वो ज्वाइन करना चाहती है अजय का बैच, इच्छुक है बैच ज्वाइन करने में, क्योंकि अजय बहुत अच्छे पढ़ाते हैं। मैं हूँ अजय जो मैं पढ़ा रहा हूँ, अब तक मेरा नाम नहीं बताया तो मैंने अजय कुमार मेरा नाम है, ठीक है, लिखा भी आ रहा होगा अजय कुमार नीचे शायद टाइटल में। पहले तो मैं Self Study लिखता था, लेकिन अब अजय कुमार लिखने लग गया हूँ। तो यहाँ पर जो है शी सेड, इस सैड वर्ब का पूरा का पूरा ये ऑब्जेक्ट ये क्लोज है, क्लोज है ये पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट, इसी को बोलते हैं Noun क्लोज। क्लियर? यहाँ पे इसको बोलते हैं Noun क्लोज। खैर मैं सारी चीज़ें कराऊंगा कि adjectival clause, adverbial clause, noun clause, ये क्या होते हैं, सारी चीज़ें मैं आप लोगों को करवाने वाला हूँ, डोंट वरी। बट अभी समझो, एक वर्ब जिसका कुछ, एक वर्ब जिसको ऑब्वियसली यार वर्ब का ऑब्जेक्ट कौन बनता है? Noun बनता है। और ये पूरा का पूरा क्लोज अगर एक वर्ब का ऑब्जेक्ट बना हो तो उसे Noun क्लोज बोलते हैं। क्लियर? क्लोज कैसे हुआ सर? क्लोज इसलिए हुआ क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट आ रही है, वर्ब आ रही है, क्लोज बनाना ये। Noun क्लोज कैसे कहते हैं? क्योंकि वर्ब का ऑब्जेक्ट बन रहा है। अब हर एक चीज को ऐसे मत तोड़ने बैठ जाना, अभी जितना कह रहा हूँ उतना उस चीजों को तोड़ना है। ऐसा नहीं है कि सर एडजेक्टिव क्लोज इसको बना दें, एडवर्बियल, अभी रुको, अभी जितना कह रहा हूँ टूटेगा ये ऐसे ही, दैट कंजंक्शन है, सी सब्जेक्ट है, वुड हेल्पिंग वर्ब, टूटेंगे अभी ऐसे ही। लेकिन इस केस में जैसा मैं बता रहा हूँ, इस सैड वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट चाहिए था, ऑब्जेक्ट चाहिए तो पूरा का पूरा क्लोज बनेगा, क्योंकि उसने पूरी बात बोली ना ये, तो इसलिए बोलेंगे इसको Noun क्लोज। अगले में देखो, थे थोट, दे थोट, दे थोट, उन्होंने सोचा था, उन्होंने क्या सोचा था? अरे उन्होंने सोचा था कि रजत ने तोड़ी है विंडो, तो उन्होंने पूरी बात सोची थी ना, उन्होंने पूरी बात, और थॉट वो भी पूरी हंड्रेड परसेंट Transitive है, ऐसे नहीं बोल सकते ना किसी के पास जाके अरे उसने सोचा था, अरे क्या सोचा था, पागल समझेंगे आप लोगों को। तो ये पूरी की पूरी बात सोची थी, इस थॉट वर्ब का पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट है, पूरी की पूरी बात, यानी पूरा का पूरा क्लोज, और पूरा क्लोज अगर आपका ऑब्जेक्ट बन गया तो उसको बोलते हैं Noun क्लोज, क्योंकि Noun ही जो है वो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनने का काम करता है। ऑब्जेक्ट बना रहे हो तो Noun बोलना पड़ेगा, क्लोज है तो इसलिए क्लोज लिखा तो बना Noun क्लोज। क्लियर यहाँ पे। अगले में देखो I know, अरे आप बोलो, आप किसी के अपने घर पे जाके आप बोल दो अपनी माँ को, कहते हैं मैं जानता हूँ, अरे आपकी माँ पूछेगी अरे क्या पागल पागल हो गया है क्या, है क्या जानता है, तो बताओगे आप जानते हो कि उन्होंने कहाँ छुपाए थे रुपए, तो ये बात जानते हो आप, तो ये बनेगी क्लोज। भैया क्लोज है, Noun का काम कर रही है क्योंकि इस वर्ब का ऑब्जेक्ट बना, इसलिए बोलेंगे Noun क्लोज। आया समझ में? अभी चीजें मैंने Noun क्लोज ही कराई है, अभी चीजें में आ रहा हूं कि कंजंक्शन कहाँ जुड़ती है। अब एक चीज ध्यान रखना, ये जो है ये ये वेयर जो है वो एक तरीके की एडवर्ब है, यहाँ पे एडवर्ब है। देखिए इंटेरोगेटिव एडवर्ब होती हैं, इंटेरोगेटिव प्रोनाउन भी होते हैं। जैसे एक सेंटेंस मैं यहाँ लिखता हूँ, एक सेंटेंस मैं यहाँ लिखता हूँ, अरे क्या कर रहा है यार, चल जाए यहाँ पर, एक मिनट एक मिनट, हाँ एक सेंटेंस मैं यहाँ लिखता हूँ, who is your best friend, who is your best friend, मैंने यहाँ लिखा। तो यहाँ पर हु क्या है, यहाँ पर हु रिलेटिव प्रोनाउन नहीं है, यहाँ पे यहाँ पे इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है, समझना। एक वर्ड एक प्रोनाउन होते हुए भी वो दो काम कर रहा है। इसमें अब तक हमने जो पढ़ा था वो रिलेटिव प्रोनाउन पढ़ा था, लेकिन यहाँ पर एक इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है, ठीक है, इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है। अब यहाँ पर इज हेल्प मेन वर्ब है, फ्रेंड सब, अपना सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, बेस्ट इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, यूअर इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव है, ठीक है। ऐसे ही वेयर, वेयर को अगर मैं लिखूँ ना, where, where do you live, where do you live, यहाँ पर ये वेयर जो है वो इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव एडवर्ब है, इंटेरोगेटिव एडवर्ब है। करवाऊंगा, देखो इंटेरोगेटिव एडवर्ब में कौन कौन से होते हैं, ये हो गया वेयर, वेयर, when, how, ये जो वर्ड है वाई, ये जो वर्ड है, ये जो वर्ड है वो इंटेरोगेटिव एडवर्ब में आते हैं, ठीक है। ये चार वर्ड जो इंटेरोगेटिव एडवर्ब में आते हैं, क्लियर। तो यहाँ पर ये एडवर्ब है ना कि रिलेटिव प्रोनाउन है, ठीक है, इसको ध्यान रखना। अब जरा सुनो, एक बात मैं जो बोलने वाला हूँ वो लिखनी है, वो लिखनी ये है, अगर किसी वर्ब का, अगर किसी वर्ब का ऑब्जेक्ट, अगर किसी वर्ब का ऑब्जेक्ट एक Noun क्लोज है, अगर किसी वर्ब का ऑब्जेक्ट एक Noun क्लोज है और उस क्लोज को जोड़ने के लिए कंजंक्शन, और उस जो क्लोज को जोड़ने के लिए कंजंक्शन that का यूज किया गया है, और उस क्लोज को जोड़ने के लिए कंजंक्शन दैट का यूज किया गया है, तो उस कंजंक्शन को हम ड्रॉप कर सकते हैं, ड्रॉप कर सकते हैं, मतलब करें तो भी ठीक, ना करें तो भी ठीक है। मेरा मतलब she said she would join Ajay's batch, ये भी सही है, या फिर कहूँ she said that she would join Ajay's batch, ये भी सही है। आप दैट लगाओ ना लगाओ फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पर। क्यों नहीं फर्क पड़ेगा? अरे क्योंकि दैट का मतलब होता है कि, भाई इसका मतलब ही नहीं होता, बेमाने का मतलब है, बेफालतू का है। आप हटा दो तब भी फर्क नहीं पड़ेगा, लगा दो तब भी फर्क नहीं पड़ेगा। अरे की तो मतलब है, देखो यहाँ पर इसको भी हटा सकते हो कि, क्या इसको हटाया जा सकता है क्या? नहीं, इसको नहीं हटाया जा सकता, क्योंकि इसका तो मतलब है ना I know, I know, मैं जानता हूं कि उन्होंने कहाँ छुपाए हैं रुपए, इसको नहीं हटा सकते। सिर्फ एक दैट एक ऐसा वर्ड हो गया। देखिए आप किसी डिक्शनरी में सर्च करेंगे, अगर वो आपको ऐसे बॉक्स के अंदर मिले ना तो उसका मतलब होता है ऑप्शनल है, आप लगाओ तब भी ठीक, ना लगाओ तब भी ठीक। अरे she said that she would join Ajay's batch, ये भी सही है, she said she would join Ajay's batch, ये भी सही है। तो दैट कंजंक्शन को ड्रॉप किया जा सकता है, दैट कंजंक्शन को ड्रॉप किया जा सकता है जब एक Noun, जब एक वर्ब का ऑब्जेक्ट जो है एक Noun क्लोज बना हुआ हो और उस क्लोज को जोड़ने के लिए कंजंक्शन दैट आई हुई हो, इसका ध्यान रखना। और अब जो पिछले वाला जो मैंने कॉन्सेप्ट कराया है, अब आपको वो चीज़ बैठ कर मतलब उसके साथ रिलेट करनी है कि मैंने कहाँ पर कंजंक्शन छुड़वाई है, कहाँ पर वो दैट आना था और कहाँ पर वो छुटी है। समझ में आया तो काफ़ी अच्छी बात है, नहीं आया तो कमेंट सेक्शन में लिख देना कि मुझे ये समझ में नहीं आया, अगली वीडियो में मैं उसको डील कर लूँगा, क्योंकि अगर आप लिखेंगे तभी मैं उस चीज़ को करवाऊंगा, वरना मेरा तो कॉन्सेप्ट जो है वो आगे चलेगा। यानी रिलेटिव प्रोनाउन आज मैंने क्या करवा दिया आप लोगों को, इतना ही था आज के लिए। आज मैंने जो आप लोगों को रिलेटिव प्रोनाउन में, अरे भैया कहाँ चले जाते हो, हु और हुम, ये दोनों करवा दिए मैंने आप लोगों को, हु और हुम मैंने आप लोगों को करवा दिए। अब अगली क्लास में व्हेन, दैट और व्हाट, इन चीज़ों को मैं करवाने वाला हूँ। ये हम इन रिलेटिव प्रोनाउन को करने वाले हैं, हुज रिलेटिव प्रोनाउन, ये जो बाकी बच गए हैं हर एक का एक एक अलग अलग से रिलेटिव प्रोनाउन मैं अलग अलग वीडियो बनाने वाला हूँ, ताकि कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ आए। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। और ये वीडियो के जो आपको पीडीएफ चाहिए वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, आप जाकर उसको ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहाँ पर इसकी वीडियो की, इस वीडियो की आपको पीडीएफ मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आई है तो भैया लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दो वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था, बने रहे, आगे की वीडियो बहुत जल्द आने वाली हैं। आपकी सब्सक्रिप्शन के ऊपर, आपके लाइक के ऊपर, आपके कमेंट के ऊपर डिपेंड करती हैं चीज़ें। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.